Sponsored by PSS Vision Academy. Third floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chowk, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। मेरा नाम है आयुष आनंद। mp विधानसभा चुनाव में एक साल का वक्त बचा है। अब सरकार चुनाव को देखते हुए फैसले ले रही है। सरकारी विभागों में खाली पदों पर भर्ती और प्रमोशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ऐसे में नई नौकरियों के द्वारा प्रदेश में अब खुलने लगे हैं। साथ ही सरकारी नौकर और सरकारी नौकरियों में लगे लोगों की किस्मत भी अब बदलने वाली है। उन्हें सरकार प्रमोशन देने की तैयारियों में है। Madhya Pradesh में RI यानी कि राजस्व निरीक्षक अब नायब तहसीलदार बनेंगे। बड़ी खबर है, आपको बता दें, इसके लिए mp सरकार की तरफ से मापदंड तय कर लिया गया है। प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है और mp में नायब तहसीलदार के कुल 1242 पद मंजूर हैं। उनमें से 504 पद अभी खाली हैं। खाली पदों पर कुछ जगह प्रभार से काम चल रहा है। वही आपको बता दें कि ऐसे में सरकार ने नई तैनाती की कवायद भी शुरू कर दी है, क्योंकि 2023 में mp में विधानसभा चुनाव है और सरकार ने इस पद के लिए राजस्व निरीक्षक को प्रमोशन देने का प्रस्ताव तैयार किया है। सरकार की तरफ से तैयार प्रस्ताव में ऐसे राजस्व निरीक्षक जिन्होंने अपने 5 साल नौकरी कर ली है, अब प्रमोशन के पात्र हों, पात्र होंगे। इसके साथ ही सर्विस के दौरान उन पर कोई भ्रष्टाचार का मामला नहीं आया हो, सर्विस के दौरान उनके, उनके ऊपर कोई भ्रष्टाचार का मामला दर्ज नहीं किया हो, इनका राय आपको बता दें कि इनका मूल्यांकन भी खराब ना हो, वहीं साथ ही कोई विभागीय जांच नहीं चल रही हो, साथ ही वहीं बता दें आपको कि लोकायुक्त का कोई केस नहीं हो, ये सारी रखी गई हैं कि इन मापदंडों को देखकर उन्हें प्रमोशन मिलेगा, तभी राजस्व निरीक्षक नायब तहसीलदार बनने के पात्र होंगे। इससे पहले 5 बार राजस्व निरीक्षकों को नायब तहसीलदार की शक्तियों दी जा चुकी हैं। सबसे पहले 12 मई 2016 को शक्तियां दी गई थी। वहीं आपको बता दें कि इसके बाद 6 जून 2016, 1 जुलाई 2016, 16 मार्च 2017 और 2 जून 2017 को भी राजस्व निरीक्षकों को नायब तहसीलदार बनाया गया था। मगर कनिष्ठ, वहीं बता दें कनिष्ठ प्रशासनिक सेवा संघ के विरोध के बाद 10 फरवरी 2020 को प्रभारी नायब तहसीलदार को फिर से उनके मूल पद पर भेज दिया गया था। अब देखना होगा कि इन पदों पर कितनी जल्दी प्रमोशन इन्हें मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
Sponsored by PSS Vision Academy. Third floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chowk, Rewa.